दोस्तों अगर आपके फोन में WhatsApp पर Keyboard जो है वो नहीं आता है आप अपना WhatsApp ओपिन करते हैं और किसी को भी मैसेज भेजने की कोशिश करते हैं यहाँ पे क्लिक करके तो आपके में कीबोर्ड नहीं आता है आपके में हो सकता माइक टाइप का कुछ आ जाता हो जिसमें बोल करक हो तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे कि आप जब इस पे क्लिक करें तो आपके सामने इस टाइप से कीबोर्ड है जिस पे क्लिक करके आप इसली टाइप कर सकें इसके लिए आपको क्या करना होगा सबसे पहले आप यहाँ से होम कर लीजिए उसके बाद आप चले करते ही आपको एक option दिखेगा languages and input का आप इस पे click करिए और इस पे click करने के बाद आपको यहाँ पर manage keyboards का एक option दिखेगा आप इस पे click करिए इस पे जैसे ही click करेंगे तो आपके सामने इस type के कुछ options आएंगे अब आपको करना क्या है आपके में अगर keyboard नहीं आ रहा है तो keyboard वाले options आपके में बंद होंगे और आपके में जो other options है यह on होंगे जैसे हम यहाँ पे दिखाते हैं इस type से आपके में यह तो यह on होगा या फिर यह वाला on होगा और यह वाले जो options है बंद होगे तो आपको करना क्या है आपको जो भी keyboard इन में से लगाना है आप उसको क्लिक करके यहाँ पे on कर लीजिए for example हमें इस keyboard को लगाना है तो हम यहाँ पे off पे click करेंगे और उसके बाद यहाँ पे okay पे click करेंगे यहाँ पे पर click करेंगे तो यह on हो जाएगा इस type से on लिखा दिखा देगा उसके बाद आपको क्या करना है या तो आप इसको click करके बंद कर दीजे जो other options है या फिर आप क्या करिए यहां से back करिए और यहां पर current keyboard पर click करिए और जो keyboard अभी on किया है आप उसको click करके select कर लीजिए अगर आप यहां पर click करके select नहीं करते तो आप क्या करिए आप यहां पर other वाला जो option है दूसरा उसको click करके बंद कर दीजिए और उसके बाद जब आप अपने phone में whatsapp पर typing करेंगे आप whatsapp पर किसी को message बेजेंगे तो आपके में keyboard आएगा जैसे ही आप इस पर click करेंगे आपको keyboard दिखाएगा अगर वीडियो से help हुई हो तो वीडियो को कर दीजे like channel को कर लीजे subscribe and bell icon को press ऐसे ही और भी videos देखने के लिए